दोस्तो बिग बोस इजिनेटीन के लाइब फीड में घर के अंदर इस समय वीवियन डिसेना काफी ज़्यादा भड़के हुए हैं और वीवियन ने यहाँ पर एक कंटेस्टेंट को सबक सिखाने की दमकी तक डेडा ली है दरसल वो कंटेस्टेंट कोई और नहीं बलकि सेज़ादा धामी है जो कि आज सुबे से ही वीवियन डिसेना को टार्गेट कर रहा है और हर बार उसे टॉंट कस रहा है जी हैं दोस्तों वो वीवियन डिसेना को बार बार जो है ताने मार रहा है और कह रहा है कि मेरे मुद्ध में बीच में क्यों बोलता है वीवियन डिसेना वगेरा वगेरा यानि कि जान बूच के प्रवोक करना चारा है वीवियन को ताकि वीवियन जो है उस पर बढ़के और उसको थोड़ा सा कंटेंट मिल जाए और इसी वज़े से जो है सेजादा यहां पर वीवियन को उंगली कर रहा है जो कि वीवियन को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है हालां कि वीवियन ने सेजादा को बिल्कुल भी भाव नहीं दिये और वो उसने जाकर सीधा नाईरा को कहा क्योंकि नाईरा गर के अंदर सेजादा की है जो सबसे अच्छी दोस्त है और नाईरा से बात करते हुए कीचेन एरिया में सेजादा के लिए यहां पर वीवियन ने कहा कि वो सुबे से तीन बार मेरे उंगली कर चुका है अब मैं उसकी उंगली तोर के उसी की जेब में डालने वाला हूँ पते उसने बार-बार मेरे को पोक किया है वो अपनी इमेज सुदारने के लिए शोव में आया है कि वीवियन डिसेना को कोई भी जवाब नहीं दे पाई कहीं न कहीं उसकी मजबूरी है यहां पर सुनने के लिए और वो यहां पर वीवियन की बातों को बड़े ही ध्यान से सुन रही है अब देखना दिलचस्प होगा कि यहां पर जब नहीरा वीवियन की यह सारी बाते जाकर सेजादा को बताएगी तो सेजादा का क्या रियक्शन होता है क्योंकि सेजादा जो है वो उपर के दिमाग से तो बिल्कुल भी सोचता नहीं है जाईर सी बाते उसको सारी ये बाते जब पता चलेगी तो वो वीवियन से लड़ने जगडने के लिए आएगा यानि कि विकेंड के वारे एपिसोड से पहले हमें एक और बड़ा जगड़ा देखने को मिलने वाला है फिलाल दोस्तो आपको इस पूरे मुद्धे में कौन सही और कौन गलत लगता है आप अपनी राय हमें कॉमेंट करके जरूर बताईए यदि आप भी वीवियन देसेना का फैंस हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि बिग बॉस इजन 18 के लाइफ फीड और वीकेंड के बार एपिसोड से जूड़ी हर अपडेट आप तक पहुंचे सबसे पहले हैं